नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का offline form official YouTube channel के एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप सभी को ASC centre north and south first and second ATC जो आपकी रिक्रूटमेंट आई हुई है उसका आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर दोनों एनवलप यानी दोनों लिफाफों को कैसे फिलअप करना होगा, क्या इसकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है। इसके अलावा फ्रेंड्स, ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म रहने वाला है जो आपका थ्री पृष्ठ का एप्लीकेशन फॉर्म रहने वाला है, इसको आपको कैसे फिलअप करना होगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ, वीडियो को पूरा जरूर देखना। यदि आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो और आगे किसी OFFLINE form के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन पाना चाहते हो तो OFFLINE form यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। चलिए फ्रेंड्स, अब इसकी सबसे पहले मैं आपको एक मिनट में क्वालिफिकेशन के बारे में बताना चाहूँगा कि इसकी क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली, उसके बाद जानेंगे फ्रेंड्स कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड्स, जो आप सभी के लिए वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है एएससी सेंटर की तरफ से, आप सभी के लिए यहाँ पर फ्रेंड्स नोटिफिकेशन जारी किया गया है। फ्रेंड्स, आप सभी का एक डाउट रहता है कि भाई इसका जो एग्जाम है वो कहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा जो आपका एग्जाम है वो बंगलौर में ही कंडक्ट कराया जाएगा। आपके देखिए फ्रेंड्स, जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म है वो पच्चीस छः दो हज़ार बाईस से शुरू हो चुके हैं। आप इस एप्लीकेशन फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। यदि बात करेंगे अप्लाई करने की लास्ट डेट के बारे में तो फ्रेंड्स, आप इस वैकेंसी के लिए सत्रह जुलाई दो हज़ार बाईस तक अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर जो आपकी टोटल पोस्ट इनवाइट की गई हैं, आपके साउथ टू एटीसी से दो सौ नौ आपकी पद पर जो वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। नॉर्थ फर्स्ट एटीसी से आपका दो सौ उनचास पदों पर वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यदि आपने दसवीं और बारहवीं कक्षा पास कर लिए तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। आप इस भर्ती के लिए पूरे भारत से आवेदन कर सकते हो। यहाँ पर केवल मेल कैंडिडेट नहीं, पुरुष कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे। इस वैकेंसी के लिए फीमेल कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल नहीं है। यदि बात करेंगे आपकी एज की लिमिट को लेकर, यदि आप जनरल कैंडिडेट हो तो आप यहाँ पर अठारह से पच्चीस साल तक अप्लाई कर पाएंगे। यदि आप ओबीसी कैंडिडेट हो तो आप अठारह से अट्ठाईस साल तक अप्लाई कर पाएंगे। यदि आप एससी एसटी कैंडिडेट हो तो आप अठारह से तीस साल तक अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर कोई भी आपकी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रहने वाली है, आपको यहाँ पर निःशुल्क आवेदन कर देना होगा। फ्रेंड्स, आप जान लेते हैं कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा, बट उससे पहले आपको बताना चाहूँगा आप इस एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट हमारे टेलीग्राम ग्रुप से निकलवा सकते हैं। आपको इसका भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन तथा एप्लीकेशन फॉर्म हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर प्रोवाइड करा दिया गया है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दिया गया है। आप चलिए फ्रेंड्स, जानेंगे कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा, उसके बाद जानेंगे कि आपको यहाँ पर अपने एनवलप यानी लिफाफों को कैसे भरना होगा।
देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आप यहाँ पर अपना एक पासपोर्ट साइज फोटो लगा देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। देखिए सिग्नेचर फ्रेंड्स आपको कुछ इस प्रकार से करने हैं कि आधे सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ के बाहर रहने चाहिए और आधे सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ के ऊपर रहने चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स आप जिस भी पोस्ट के लिए अपने एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करे हो उसका पोस्ट का यहाँ पर फ्रेंड्स नाम मेंशन कर देंगे। याद रखना जो भी आपको यहाँ पर जानकारी फिलअप करनी होगी वो कैपिटल लेटर में ही आपको यहाँ पर फिलअप करनी होगी, आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर में अपनी जानकारी नहीं देनी है। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने यहाँ पर नाम मेंशन कर देंगे, आपका जो भी नाम है आप अपने यहाँ पर कैपिटल लेटर में अपना नाम मेंशन करेंगे। आप अपने यहाँ पर मोबाइल नंबर मेंशन कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको चार नंबर ऑप्शन में यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी मेंशन कर देनी होगी। इसके बाद आपको यहाँ पर ट्वेल्व डिजिट का आपको यानी जो आपका बारह अंक का आधार कार्ड नंबर है, अपने आधार कार्ड नंबर को एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका फादर नेम आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, सबसे पहले दिन में, फिर मंथ में, फिर ईयर में आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर देनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर करस्पॉन्डेंस एड्रेस के बारे में जानकारी देनी होगी, यानी आपका हाउस नंबर क्या है आपको। उसके बाद आपको अपने गांव या सिटी का नाम मेंशन करना होगा। यदि आप गांव से बिलोंग करते हो, आपको हाउस नंबर के बारे में नहीं पता है तो आप हाउस नंबर कोई गाँव में कंपलसरी नहीं है, आप डायरेक्ट अपने यहाँ पर गाँव का नाम भी मेंशन कर सकते हो। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने पर पोस्ट ऑफिस का नाम मेंशन करना होगा कि आपका पोस्ट ऑफिस क्या रहने वाला है। आपको यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम मेंशन करना होगा, स्टेट का नाम मेंशन करना होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको अपना पिन कोड मेंशन कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर करस्पॉन्डेंस, आपका जो करस्पॉन्डेंस एड्रेस आपने मेंशन कर दिया है, यदि आपके जो करस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों अलग-अलग हैं तो आप यहाँ पर अलग-अलग भी फिल कर सकते हो। यदि आपके एक हैं तो आप एक भी यहाँ पर सेम भी फिलअप कर सकते हो। जिस प्रकार आप देख पा रहे हो मैंने यहाँ पर सेम फिलअप किए हुए हैं, तो आपके सेम है तो आप यहाँ पर सेम फिलअप कर सकते हो। जैसे सबसे पहले आपको अपना हाउस नंबर और गाँव या सिटी का नाम मेंशन करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट क्या है, पिन कोड क्या है, और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको हाईएस्ट क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी देनी होगी। देखिए फ्रेंड्स आपको पोस्ट के हिसाब से जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करें उस पोस्ट में दसवीं क्लास की हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है, यानी उसमें टेंथ पास आपकी वैकेंसी है तो आपको टेंथ पास लिख देना होगा। यदि आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करें वो ट्वेल्थ पास है तो आपको यहाँ पर ट्वेल्थ पास लिख देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आते हैं नीचे की तरफ, आपको यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में डिटेल में जानकारी देनी होगी। सबसे फ्रेंड्स फ्रेंड्स सबसे पहले आपको सीरियल नंबर एक और दो आपको यहाँ पर डाल देने होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर टेंथ लिख देना है, दस लिख देना, उसके बाद आपको टी एच लगा देना होगा। इसके बाद जो भी आपने दसवीं क्लास पास की, अपने किस स्कूल से पास की, किस कॉलेज से पास की है, आपको अपने यहाँ पर कॉलेज या स्कूल का फ्रेंड्स नाम मेंशन कर देंगे। इसके बाद आपने जो अपनी दसवीं क्लास पास की, किस बोर्ड से पास की, यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड, आपने जिस भी बोर्ड से अपनी जो दसवीं क्लास है वो पास की है फ्रेंड्स, उस बोर्ड का यहाँ पर नाम मेंशन कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपने कितनी परसेंटेज ऑब्टेन की है, यहाँ पर फ्रेंड्स आप अपनी परसेंटेज के बारे में जानकारी देंगे और आपको रिमार्क में पास लिख देना होगा।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको सीरियल नंबर दो डाल देना है और आपको यहाँ पर ट्वेल्थ के बारे में जानकारी देनी होगी। आपने किस स्कूल या कॉलेज से अपनी ट्वेल्थ क्लास पास की, किस बोर्ड से की है, कितने आपने वहाँ पर टोटल जो आपकी परसेंटेज थी वो कितनी थी, रिमार्क में आपको फ्रेंड्स यहाँ पर पास लिख देना होता है। इसके बाद फ्रेंड्स आते हैं नीचे की तरफ, यहाँ पर आपको जेंडर के बारे में जानकारी देनी होगी। इस वैकेंसी के लिए केवल मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे, तो आपको यहाँ पर मेल लिख देना। इसके अलावा आपको यहाँ पर कैटेगरी अपनी मेंशन करनी होगी, आपकी कैटेगरी क्या है, U R, S C, S T, O B C, E W S, P H, E S M, M P, M S P. देखिए फ्रेंड्स you are का मतलब होता है जनरल। यदि आप जनरल कैंडिडेट हो तो आपका you are और जनरल एक ही होते हैं। यदि आपको नहीं पता तो आप you are भी लिख सकते हो, यहाँ पर जनरल भी लिख सकते हो, उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहने वाली है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको चौदह नंबर ऑप्शन में यदि आप एक्स सर्विसमैन हो तो आपने किस यहाँ पर किस डिफेंस में आपने कार्य किया, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, किस सेना में आपने काम किया है, उस सेना के बारे में अपनी यहाँ पर जो आपकी डिस्चार्ज आपका सर्टिफिकेट है उस सर्टिफिकेट से आपकी डेट ऑफ रिटायरमेंट के बारे में जानकारी देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको उसकी कॉपी भी, यानी जो आपको फोटो कॉपी है अपने सर्टिफिकेट की, उसको भी आपको फ्रेंड्स यहाँ पर अटेस्टेड कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए आपका जो फर्स्ट पृष्ठ है इस प्रकार एप्लीकेशन जो फॉर्म है फर्स्ट पृष्ठ है जो फिलअप हो जाएगा। इसके बाद जान लेते हैं कि आपको यहाँ पर सेकंड पृष्ठ को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड्स ये आपका सेकंड पृष्ठ रहने वाला आपका एप्लीकेशन फॉर्म का जो आपको फिलअप करना होगा। सबसे पहले आते हैं पर पंद्रह नंबर ऑप्शन की तरफ है। यदि आप पीएच कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो या आप डिसेबिलिटी पर्सन हो तो आपको यहाँ फिलअप करना है, वरना आपको यहाँ पर जानकारी नहीं देनी होगी। यदि आप डिसेबिलिटी पर्सन हो तो आपको अपने एग्जाम में फिजिकल में छूट मिलने वाली है। यदि आप डिसेबिलिटी पर्सन हो तो आपको यहाँ पर जानकारी देनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स यदि आपने एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में आपने रजिस्ट्रेशन करवाया हुआ है तो आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और नेम ऑफ एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का नाम लिख देंगे, वरना आपको फ्रेंड्स ये रिक्त छोड़ देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यदि आप सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो, सेंट्रल गवर्नमेंट में आपकी सर्विस है तो आप यस करेंगे, वरना आपको नो कर देना होगा। यस किया तो आप अपना नाम, office address, name of post, date of appointment यहाँ पर लिख देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आना नीचे की तरफ अठारह नंबर ऑप्शन की तरफ। फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जानकारी देनी होगी। देखिए आपको यहाँ पर पूछा हुआ name of the station a candidate wishes to be posted if selected in the order of preference, यानी आप वहाँ पर सिलेक्शन हो जाता है, आप एग्जाम को क्वालिफाई कर देते हो, आपका मेडिकल फिजिकल सब हो जाता है। उसके बाद आपकी फर्स्ट चॉइस कहाँ है, कहाँ पर अपनी आप जॉब करना चाहते हो। याद रखना ये आपके एग्जाम सेंटर नहीं है, ये आपको अपनी जॉब के बारे में पूछा हुआ कि अपनी जॉब अपनी पोस्ट चाहते हो कहाँ पर चाहते हो, आप अम्बाला में जॉब करना चाहते हो, बंगलौर में चाहते हो, भुज में चाहते हो, चेन्नई में चाहते हो, बहुत सारे आपके स्थान है जहाँ से वैकेंसी आई, जहाँ पर आप जॉब करना चाहते हो वहाँ पर फ्रेंड्स अपनी चॉइस यहाँ पर लिख देंगे। जैसे आप कोई भी ऑनलाइन फॉर्म आज से पहले आपने फिलअप किया हुआ होगा तो आपको वहाँ पर अपने एग्जाम सेंटर फिलअप करने होते हैं, बट आपको यहाँ पर एग्जाम सेंटर के बारे में जानकारी नहीं देनी है। आपको फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पोस्ट के बारे में जानकारी पूछी हुई नहीं, आप अपनी नौकरी जो आपने चाहते हो वो आप अपनी कहाँ पर चाहते हो, आप अपने हिसाब से अपने नियरेस्ट यहाँ पर चॉइस आप सिलेक्ट कर सकते हो।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने यहाँ पर सिग्नेचर करने होंगे और आपको अपने यहाँ पर डेट मेंशन कर देनी होगी, आप किस डेट को फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो। इसके बाद आप अपने यहाँ पर गांव या सिटी का नाम मेंशन कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जानकारी दी हुई है कि आपको यहाँ पर दो आपको फोटोग्राफ अलग से रखने होंगे, जिनके पीछे आपको नेम, अपना फादर नेम आपको मेंशन करना है। आपको यहाँ पर एक पोस्टल स्टाम्प लगा हुआ आपको एक एनवलप रखना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए, आपको यहाँ पर जितने भी आप अपने डॉक्यूमेंट रख रहे हो, आपको डॉक्यूमेंट के बारे में अंत में जानकारी दे दूंगा, बट आपको अभी क्या करना है, आपको यहाँ पर सिक्स लिख देना होगा। इसके बाद आपको एडमिट जो आपका डुप्लीकेट एडमिट कार्ड है उसको आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। चलिए अब चलते हैं डुप्लीकेट एडमिट कार्ड की तरफ। देखिए फ्रेंड्स, यदि आप ओबीसी कैंडिडेट हो तो आपको ओबीसी कैंडिडेट वालों को अपना नाम, फादर नेम, अपना रेजिडेंस और अपना विलेज, टाउन, सिटी यहाँ पर मेंशन करेंगे, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट। यदि आप ओबीसी कैंडिडेट हो तो आपको अपनी यहाँ पर जानकारी दे दे, दे देनी होगी। I hope आपको इसमें फिलअप करने में कोई परेशानी नहीं होगी। सिग्नेचर करेंगे, नाम लिखेंगे, पहले से डेट लिखेंगे। यदि आप एस सी, एस टी या जनरल या ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हो तो आपको मेंशन फिलअप नहीं करना होगा। आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आ जाना, आपको जो डुप्लीकेट एडमिट कार्ड दिख रहा है आपको इसको फिलअप कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए, आपको सबसे पहले एक पासपोर्ट साइज फोटो लगाएंगे। यहाँ पर भी एक नीचे की तरफ आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो लगा देना होगा। कोई भी आपको यहाँ पर सिग्नेचर नहीं करना है, आपको सिग्नेचर कर देते हो तो अच्छी बात है, वरना आपको यहाँ पर कोई सिग्नेचर नहीं करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने सबसे पहले अपना नाम मेंशन करेंगे, फादर या हस्बैंड नेम मेंशन करेंगे, अपनी डेट ऑफ बर्थ मेंशन करेंगे। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर कैटेगरी मेंशन कर देनी होगी और कोई आपको यहाँ पर जानकारी मेंशन नहीं करनी है, आपको चार ही आपको यहाँ पर जानकारी देनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। आपको देखिए इसके बाद चार जानकारी आपको यहाँ पर दे देनी है और अपने फिर से सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके बाद फ्रेंड जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, I hope आप सभी का भी फिल हो चुका होगा। आशा करता हूं कि अभी आपका कोई डाउट नहीं रहा होगा। आप चलिए जानेंगे फ्रेंड्स कि आपको यहाँ पर लिफाफे जो आपके एनवलप जो आपने खरीदे नहीं खरीदे, तो आप इनको अपने देखिए जो आपका पुस्तक भंडार है जहाँ से आप बुक परचेज कर सकते हो, वहाँ से आपको दो लिफाफे आपको वहाँ से खरीद लेने होंगे। ये आपको तीन रुपये का मिलने वाला है, ये आपको दो रुपये का मिल जाएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको टू लिखना होगा। उसके बाद आपको देखिए फ्रेंड्स कॉमा लगाएंगे, अपना नाम मेंशन करेंगे। नाम मेंशन करने के बाद सन ऑफ करके फादर नेम मेंशन करेंगे, विलेज का नाम मेंशन करेंगे, आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट क्या है, पिन कोड क्या है, आपको अपने यहाँ पर मोबाइल नंबर मेंशन कर देने होंगे। आपको दो मोबाइल नंबर मेंशन करने हैं। और फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक पैंतीस रुपये का डाक टिकट लगा देना होगा। जो आपको डाक टिकट मिलेगा वो आपके नियर जो आपका नियर बाई पोस्ट ऑफिस है, जब अपने एप्लीकेशन फॉर्म को आप सेंड करने जाओ तब आपको यहाँ पर आप इसको इस पर लगा सकते हो, इस स्थान पर आपको लगा देना है। और इस पर आपको कुछ नहीं रखना है, ये आपको फ्रेंड्स खाली ही भेजना होगा। याद रखना कुछ नहीं रखना है। बहुत सारे जो भाई बहन होते हैं वो इसमें रख देते, तो इसमें आपको कुछ भी डॉक्यूमेंट कुछ भी नहीं रखना होता, आपको एक खाली ही भेजना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स जानेंगे कि आपको देखिए आपको कि बड़े वाले एनवलप को कैसे फिलअप करना होगा। उससे पहले बट फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की यहाँ पर फोटोकॉपी करवा लेनी होगी। देखिए फ्रेंड्स, आपको दसवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी करवा लेनी है, बारहवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी करवा लेनी है। देखिए यदि आप बारहवीं पास कैंडिडेट हो, आपने जिस पोस्ट के लिए अप्लाई किया उसमें बारहवीं क्लास मांगी हुई तो आप बारहवीं कक्षा की अपनी एक मार्कशीट की फोटोकॉपी करवा सकते हो और आपको जाति प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी करवा लेनी है। देखिए फ्रेंड्स, जाति प्रमाण पत्र को लेकर आपके कई डाउट बनते हैं। यदि आप जनरल कैंडिडेट हो तो आपकी जाति होती नहीं है तो आपको जाति प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी बिल्कुल नहीं करवानी है। यदि आप OBC, ST, ST candidate हो तो आपका एक डाउट रहता है कि भाई यहाँ पर स्टेट की जाति लगने वाली है, सेंटर की जाति लगने वाली है। देखिए फ्रेंड्स, वैसे तो आपके यहाँ पर जो माइंड रहेगी जो आपकी सेंटर की जाति ही लगेगी। यदि आपके पास सेंटर की जाति नहीं है तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स अपनी स्टेट की जाति का भी उपयोग कर सकते हो, उससे आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर एक लिफाफा रख देंगे जिस पर आपको पैंतीस रुपये का डाक टिकट लगाना होगा, दो पासपोर्ट साइज फोटो रखेंगे, आपको अपना आधार कार्ड आपको फोटोकॉपी करवानी है, आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट के यहाँ पर फोटोकॉपी करवा लेंगे, वरना कोई कंपलसरी नहीं है। इसके बाद फ्रेंड्स जितने भी आपने डॉक्यूमेंट की यहाँ पर फोटोकॉपी करवाई है सभी डॉक्यूमेंट पर आपको नीचे की तरफ अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। यदि आप सिग्नेचर नहीं करते हो तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए आप जानेंगे कि आपको कैसे यहाँ पर आपको बस आपका एक ही डाउट रहा है कि भाई यहाँ पर हमको बड़े वाले लिफाफे को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर आपको छोटे वाले एनवलप को आपको आपको यहाँ पर इस प्रकार रख देना होगा। इसके ऊपर दो पासपोर्ट साइज फोटो रखेंगे, पैंतीस रुपये का डाक टिकट नहीं लगा लगा देंगे, आपको नियर बाई पोस्ट ऑफिस में जाकर लगा देना होगा। फ्रेंड्स इस प्रकार स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद ये आपका देखिए फ्रेंड्स ये आपका रहने वाला बड़ा वाला एनवलप जो आपको फिलअप करना होगा। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको कैसे फिलअप करना होगा। इसके लिए आपको लेकर चलता हूँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। देखिए फ्रेंड्स आप पहले कोई आपने OFFLINE form फिलअप किया होगा तो आपने इस प्रकार अपने जो आपने जो आपका लिफाफा इस प्रकार फिलअप कर दिया होगा कि application for the post of category, आपको अपना फ्रॉम लिख के अपना नाम, फादर नेम टू लिख के आपको इस प्रकार लिख देना होता है। बट आपको इसमें ऐसा कुछ नहीं करना है। चलिए मैं आपको इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ लेकर चलता हूं और आपको बताता हूं कि आपको कैसे वहां पर आपको इसको फिलअप करना होगा। बट उससे पहले आपको बताना चाहूँगा आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट के द्वारा सेंड कर देंगे।